बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और इस आज के इस लेक्चर में हम पार्ट टू करने वाले हैं अपनी केस स्टडी का जो हमने कल स्टार्ट की थी, जिसमें डाटा प्री प्रोसेसिंग से लेके हम एंड तक जा रहे हैं और चीज़ों को एक्सप्लोर भी कर रहे हैं, एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस भी कर रहे हैं और अपने data scientist as a data scientist का एक पोर्टफोलियो बनाने के लिए एक प्रॉपर प्रोजेक्ट जो है उस पर हम काम कर रहे हैं। प्रोजेक्ट का नाम है heart disease prediction, लेकिन उसमें डिफरेंट कॉलम्स को हम देखते हुए गाहे बगाहे आगे चल रहे हैं। आज के इस लेक्चर में हम डिफरेंट तरीकों से हम निपटेंगे। पहला तरीका ये होगा कि हम सबसे पहले मिसिंग वैल्यूज़ कंप्यूट करने का एक ऑटोमेटेड फंक्शन ड्रॉ करने वाले हैं, ताकि उसको यूज़ करते वक्त हम जब भी कभी हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ हैं हम उनको यूज़ करें और हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट कर लिया जाए। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ, तो यहाँ पे ये वाली स्क्रीन आपके पास आ रही होगी, ठीक है। अब अगर आप इस स्क्रीन को देखें, हमने यहाँ पे कल चैट जीपीटी भी ओपन किया था। चैट जीपीटी के साथ साथ अब अपनी नोटबुक पे भी काम यहाँ पे कर रहे थे, ठीक है। सो अगर आप नोटबुक को देखें तो यहाँ पे ये नोटबुक के अंदर मैंने ऑलरेडी एक जो फंक्शन है वो बना लिया हुआ है, जिससे मैंने सारे का सारा काम लिया है। मैं गो थ्रू करवा दूं कि कल हमने क्या किया था। मैं स्क्रॉल अप करता हूँ। स्क्रॉल अप करने के बाद आपके सामने यहाँ पे नज़र आ रहा होगा आपके पास स्क्रीन के ऊपर कि हमारे पास जो काम हमने कल किया था, हमने डेटा सेट लिया, डेटा सेट के साथ हमने फिर अपना जो नोटबुक बनाई उस पर हम काम करना स्टार्ट किया, कॉलम्स को पढ़ना स्टार्ट किया, एक्नॉलेजमेंट, क्रिएटर, ये सारी चीज़ें हमने कॉपी पेस्ट की थी फ्रॉम केगल डेटा सेट। और यहाँ पे हमने लाइब्रेरीज़ को हैं वो इंपोर्ट की, और लाइब्रेरीज़ को इंपोर्ट करने के साथ ही हमने फिर क्या किया था, वार्निंग को रोका था कि जो भी वार्निंग्स हैं वो यहाँ पे ना आई हैं तो बेहतर है। And then we did something related to loading data set. Data set को लोड किया, एक्सप्लोर किया, ईच कॉलम बाय कॉलम हम जा रहे थे। दो स्ट्रेटजीज होती हैं, या तो आप कॉलम बाय कॉलम चले जाते हैं अपने काम को करने के लिए, या आप क्या करते हैं कि आप अपनी टेक्निक्स को लगाते हैं। जैसे सबसे पहले मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट कर लें, फिर कॉलम को देखें, फिर आउटलायर्स को रिमूव करें, and then you go toward standard scaling या प्री प्रोसेसिंग। लेकिन मैं कॉलम बाय कॉलम जाने का ज़्यादा कायल हूँ, क्योंकि इससे आपको डेटा की समझ भी आती है, आप एक्सप्लोर एक्सप्लोर भी करते हैं डेटा को और डेटा को अच्छे तरीके से समझते भी हैं। मैंने कल क्या किया, ये पहले कुछ कॉलम्स जो फुल थे विदाउट एनी मिसिंग वैल्यूज़, यानी कि नॉन नल वैल्यूज़, इसकी 920 थी और हमारे पास डेटा भी 920 वैल्यूज़ का था। सो, मैंने उन रोज़ को देखा और इस पर काम किया। जैसे मेरे पास टी रेस्ट बीपीएस आया, यानी कि रेस्टिंग ब्लड प्रेशर आया, हमने वहाँ पे देखा कि मिसिंग वैल्यूज़ है, वहाँ से हमने फिर मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करना स्टार्ट कर दिया। सो स्ट्रेटजी आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी स्ट्रेटजी को यूज़ करते हैं, but I am I am mostly using this kind of strategy. अब इसके बाद मैंने क्या किया जनाबे वाला, ये एक एक कॉलम को देखा, शेप देखी, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन देखी डेटा की, एंड then hist plot बनाया, हिस्ट प्लॉट के बाद मीन मीडियन मॉड देखा और आउटपुट में गाहे बगाहे साथ साथ लिखता गया। फिर मैंने यहाँ पे प्लॉटली को यूज़ किया। प्लॉटली को यूज़ करने का फ़ायदा क्या होता है आपको भी पता है कि प्लॉटली के साथ आप यहाँ पे मेल फीमेल को यहाँ से चेक इन और चेक आउट कर सकते हैं, and that helps you a lot to understand the data set. हमने कल फिर डेटा सेट को अंडरस्टैंड किया, and then meanwhile we were actually understanding the data. हमने फिर क्या किया, मेल काउंट और female count based on the data set हमने एज की बेस पे या जो भी हमारे पास Heart Disease थी, चेस्ट पेन थी, उनकी बेस पे उनको अंडरस्टैंड करना स्टार्ट किया। Then we went towards the number of unique values, और हमने यहाँ पे मेल और फीमेल की बेस पे डेटा सेट देखा कि कहाँ कहाँ से लोग हैं, फिर उनका मीन मीडियन मॉड निकाला, फिर उसको हमने सब ग्रुप्स में डिवाइड किया। इसी तरीके से सीपी को देखा और फिर हमने उसको सब ग्रुप में डिवाइड किया based on the sex and based on the हमारे पास chest pain based on the count, ठीक है। And then we did something related to the count CP, और हमने फिर एंजाइनल यानी कि जो भी हमारे पास चेस्ट पेन थी उसको डेटा सेट के हवाले से हमने ड्रॉ किया। आपने इसकी आउटपुट साथ साथ लिखते जाना है, जो मैंने कल भी आपको बताया था और होपफुली आप में से काफ़ी लोगों ने लिखी भी होंगी। जैसे ये नोटबुक कंप्लीट हो गई, you have to send this notebook अगर आप इस कोर्स के अंदर इनरोल हैं। अगर आप इनरोल नहीं हैं then it's fine, you don't need to send anything. अच्छा जी, ये फिर हमने टी रेस्ट बी पी एस पे जब आए तो मैंने आपको बताया था कि इसका आप डिस्ट्रीब्यूशन चेक करते हैं, ज़्यादातर डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे आ रही है। And then you also check the missing values, या आप ये करते हैं चेक करते हैं परसेंटेज ऑफ मिसिंग वैल्यूज़ इसके अंदर कितनी है। और अगर आप गौर करें, मैं इसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ, ये ज़्यादा ही छोटा हो गया, यहाँ पे रखते हैं, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। यहाँ पे देखें percentages of missing values in T rest B P S column is 6.41। तो ये मैंने कैलकुलेट की यूजिंग python, और 6.41 को हम इम्प्यूट किया था इटरेटिव इम्प्यूटर के थ्रू। फिर हम आहिस्ता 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 आगे मिसिंग वैल्यूज़ को देख रहे थे, और फिर मैंने बाकी uh, जो रिग्रेशन के कॉलम्स हैं, यानी कि हमारे जो कॉलम हैं बेस्ड ऑन डेटा सेट जिनका न्यूमेरिक या फ्लोट इंटीजर इंटीजर या फ्लोट हमारे पास नंबर है, यानी कि न्यूमेरिक कॉलम्स हैं, उनको हमने इटरेटिव इम्प्यूटर के थ्रू यहाँ पे इम्प्यूट कर लिया। आपका असाइनमेंट थी आपकी कि आपने एक फंक्शन को लिखना है जिससे आप कॉलम को Machine Learning मॉडल्स के थ्रू इम्प्यूट कर सकें। अब आपसे मेरा क्वेश्चन है कि कितने लोगों ने उस फंक्शन को यूज़ किया है या बनाया है। अब में से कितने लोग हैं जिनके पास वो फंक्शन बन चुका है। ऑब्वियसली आपने देखा होगा, और उस फंक्शन को ड्रॉ करने के लिए आपको काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं वो परफॉर्म भी करनी होंगी, और जिसकी बेस पे आज हम देखेंगे कि हमने आगे किस तरीके से मूव करना है, राइट जी। तो I know कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने वो फंक्शन ड्रॉ नहीं किया, लेकिन देयर आर मैनी पीपल जिन्होंने उस फंक्शन को ड्रॉ भी किया है और उस फंक्शन को लिख के उन्होंने इम्प्यूट भी किया मिसिंग वैल्यूज़, ठीक है। एक जो नोटबुक जो मुझे सही अच्छी लगी है आफ्टर कंपेयरिंग मैनी नोटबुक्स, वो है जनाब उस्मान तारिक की, और उन्होंने इस पर काम किया और उनका फंक्शन मैं यहाँ पे आपको शो करवा रहा हूँ कि किस तरीके से उन्होंने काम किया। और इस फंक्शन को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा ताकि हमारे पास कोई भी फंक्शन आए, कोई भी चीज़ आए, हम उसको आ, उनको हम इस इस फंक्शन के थ्रू इम्प्यूट कर सकें यूजिंग Machine Learning मॉडल। तो सबसे पहला काम मैं ये करूँगा, यहाँ पे मैं एक नई नोटबुक बनाऊंगा, function to impute null values dot I P Y N B. तो मैं ये नया फंक्शन एक सेपरेट नोटबुक में बनाऊंगा ताकि ये हम इसको सेव कर लें और जब कभी भी हम मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करना चाहें तो इस फंक्शन से इंप्यूट कर लें, ठीक है। सबसे पहली चीज़ क्या होगी, मैं यहाँ पे नई नोटबुक में इस वजह से इसको लिख रहा हूँ ताकि आपके पास ये सेव रहे and I will share that. तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मिसिंग वैल्यूज़ इम्प्यूटेशन फंक्शन। फंक्शन तब बनाया जाता है जब हमने मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करना हो यूजिंग एमएल मॉडल और हम इसको ऑटोमेशन के लिए यूज़ करें, यानी कि सिर्फ फंक्शन लिखें, डेटा सेट का नाम दें, कॉलम्स के नाम दें और सब कुछ ऑटोमेटिकली हमारे पास इंप्यूट होके आ जाए। तो ऑटोमेशन के लिए हम इसको यूज़ करते हैं और हम देखेंगे अब कौन-कौन से उसके स्टेप्स हैं। मैं यहाँ पे इसको जनाब आपके सामने लेके आता हूँ and then we will see कि ये किस तरीके से काम करता है। मैं सबसे पहला काम ये करूँगा कि आपका जो मिसिंग वैल्यूज़ की आपके कॉलम के अंदर हैं उनको पहले चेक कर लें, ठीक है। तो मैं यहाँ से missing values in data column उनको लेके आता हूँ। लेकिन हमारा काम क्या होता है, सबसे पहले जो एक स्ट्रेटजी है, मैं स्टेप्स वाइज आपको बताता हूँ। यहाँ पे स्टेप्स लिखते हैं, स्टेप्स जो हैं हमारे, बल्कि इसको मैं मार्कडाउन का सेल बना लेता हूँ ताकि आप लोगों के लिए पढ़ने में फिर आसानी हो जाए। स्टेप्स यहाँ पे मैं दो ये वाले लगा देता हूँ। अब वन पॉइंट, सबसे पहला काम है लोड द डेटा, ठीक है। ऑब्वियसली आपने लाइब्रेरीज को तो लोड करना ही है, libraries, import libraries, import libraries, load the data, find the columns with missing values and then find the columns based on their data types. For example, आपने जो न्यूमेरिक कॉलम्स हैं उनको सेपरेट करना है, कैटेगोरिकल्स को सेपरेट कर लेना है, और यहाँ पे जो तरीका हम लिख रहे हैं ये बूलियन को सेपरेट कर लेना है। ऑब्वियसली बूलियन को अगर ना भी करें it's fine, but we will do that. तो हमने find the columns based on these things और उनको डेटा टाइप के बेस पे सेपरेट कर लेना है, ठीक है। और इनको हमने find the columns with missing values and store in an object. ये कुछ स्टेप है। इसके बाद हमने क्या करना है, define the function, define the function to impute, to impute missing values and then apply the function to our data set with missing values, missing values, and then आपने एंड पे क्या करना है, check missing values after imputation. ये सात स्टेप्स का आपके पास एक प्रोसीजर होगा जिसको हम अप्लाई करने वाले हैं, राइट। तो इस प्रोसीजर के ऊपर आप किस तरीके से काम करेंगे हम इनको बारी-बारी देखते हैं। सबसे पहला काम है इंपोर्ट लाइब्रेरीज। मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंपोर्ट लाइब्रेरीज। लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करने के लिए आप क्या करेंगे, import pandas as P D, import numpy as N P, matplotlib भी मैं करता हूँ, सीबॉर्न भी करता हूँ। ये एक आदत बना लें, रीज़न ये होती है कि ये मोस्टली ये यूज़ होती होती है, ठीक है। फ्रॉम साइक एस के लर्न, हमने, अ, from S K learn dot pre processing, हमने यहाँ से कौन-कौन सी चीज़ लेनी है, इंपोर्ट करेंगे हम किस चीज़ को, लेबल इनकोडर पहली चीज़ है, लेबल इनकोडर, ठीक है। इसके अलावा कुछ चाहिए होगी वी विल सी दैट, ठीक है। स्केलर हमें अभी नहीं चाहिए फिलहाल के लिए, तो यहाँ पे लेबल इनकोडर के बाद आ जाएगा from S K learn डॉट हमने यहाँ पे लिखना है जनाब इंसेम्बल, इंसेम्बल के through random forest classifier and random forest regressor, random forest regressor, ये दो हमने ले लिए। From S K learn dot matrix से हम निकालेंगे, from S K learn, from S K learn dot, dot matrix से हम निकालेंगे। जस्ट अ मिनट, मुझे एक कॉल आ रही है छोटी सी, मैं कॉल कर लूँ, मुझे एक मिनट दीजिएगा please. Okay, sorry for that, important call थी, इस वजह से मुझे रिसीव करनी पड़ी। तो यहाँ पे, uh, रैंडम फॉरेस्ट रिग्रेसर हमारे पास आ गया फ्रॉम एस के लर्न इंसेम्बल, और ये हमने इस तरीके से रैंडम फॉरेस्ट क्लासीफायर भी ले लिया। मैट्रिक्स से हमने क्या इंपोर्ट करना है, import mean absolute error, accuracy score और precision score, precision score, precision score, ये हमने तीन चीज़ें हमने कर ली हैं यहाँ पे, ठीक है। अब इसके बाद जो चीज़ें चाहिए होंगी we will see that on, on that time जब हमने ये काम स्टार्ट करना है। मैं यहाँ पे लाइब्रेरीज को इंपोर्ट कर लिया, मेरे पास एवरीथिंग इज रनिंग फाइन। अब हम क्या करेंगे, लोड द डेटा सेट। यहाँ पे डेटा सेट लोड करेंगे, डेटा लोडिंग, इसको D F is equal to P D dot read C S V, इसके अंदर से हम डॉट, बल्कि डॉट नहीं, मैं यहाँ पे लगाता हूँ जनाब, अ, heart disease U C I C V C S V, तो ये मैंने लगाया। हमारे पास डी एफ डॉट हेड करके हमारे पास आ गया जनाब डेटा सेट, ये हमारा डेटा सेट आ गया, ठीक है। अब तीसरा स्टेप क्या है, लोड डेटा सेट के बाद मिसिंग वैल्यूज का जो हमारे पास कॉलम्स हैं उनको स्टोर करना है हमने सेपरेट ऑब्जेक्ट के अंदर। तो उसके लिए आप सिंपली ये वाली कमांड पहले लगा सकते हैं और इनको लिस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैंने बोलता हूँ कि डेटा सेट लोड कर लिया, अब हमने क्या करना है, ये वाली अगर मैं कमांड रन करूँ तो ये मुझे क्या देगा, जितने भी कॉलम्स हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ के हैं उनको हमने स्टोर कर लिया। अगर मैं ये ग्रेटर देन ज़ीरो यूज़ ना करूं तो मेरे पास ये इस तरीके से एरर आ जाएगी, और अदरवाइज आपको ये वाली जो D F dot is null dot sum और उसके अंदर जो जिनकी वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है, यानी कि सम से ग्रेटर देन ज़ीरो है, उनको हमने सिर्फ यहाँ पे लिया है। अगर मैं यहाँ से ये वाला पूरे के पूरे कमांड को यहाँ से निकाल दूँ, then you will be left with this thing. तो यहाँ पे टू लिस्ट अगर मैं ना करूँ तो ये आपको ये वाली वैल्यू देती है, ठीक है। हम क्या कर रहे थे कल से, हम इसको dot sort value, sort values लिख के और असेंडिंग फॉल्स कर रहे थे और ये ऊपर वाली आ गई थी। अब इसका एक और तरीका ये है कि मैं सिंपली ये वाला कमांड जो है यहाँ पे लगाऊं, which is very nice command by the way, तो आपके पास जिनकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है ना वो आपके सामने आ जाएगी, ठीक है, और उसकी एक लिस्ट बन जाएगी। मैं कहता हूँ कि इसको लिस्ट में भी कन्वर्ट करने की बजाय आप ऐसे इसको व्यू कर सकते हैं, ठीक है, किस में कितनी वैल्यूज हैं, और इसको डॉट सॉर्ट वैल्यूज लगा के असेंडिंग फॉल्स कर दें तो आपके पास ये इस तरीके से आ जाएगी कि सबसे ज़्यादा इसमें, सबसे कम इसमें, सबसे कम इसमें। मैं इसी चीज़ को अब क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि जनाब कॉलम्स विद मिसिंग वैल्यूज या missing data columns, missing underscore data underscore columns, ठीक है, ये मैंने यहाँ पे लिख लिया मिसिंग डेटा कॉल्स, जैसे हम यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक है। और एट दी एंड मैं यहाँ पे इक्वल टू करने के बाद हम इसको, अ, सिंपली ये वाली जो कमांड है इसको यूज़ कर लेते हैं। मैं इसको यूज़ करता हूँ तो मेरे पास एक कॉलम बन गया जिसका नाम है मिसिंग, एक ऑब्जेक्ट बन गया मिसिंग डेटा कॉल्स का। इसके, इससे मुझे ये पता चला कि मेरे पास जितने भी मिसिंग वैल्यूज़ हैं वो सारी की सारी लिस्ट में मेरे पास यहाँ पे मौजूद हैं और उनके नाम मेरे पास मौजूद हैं। यानी कि ये हमारे पास एक लिस्ट है with the column names having missing values. यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब अगला काम क्या है, आपने तीनों किस्म के कॉलम्स को सेपरेट करना है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अब क्या करूंगा, डी एफ डॉट इन्फो लगाता हूं। डी एफ डॉट इन्फो लगाने से मेरे पास क्या हुआ, मेरे पास जितने भी कॉलम है सारे के सारे आ गए। तो मैंने करना क्या है, जो कॉलम यहां पे है ना, T rest B P S, C H O L है, एफ बी एस है, रेस्ट ई सी जी है, एंड these, these all columns, मैं इन सभी को, इन सभी को इनकी डिफरेंट कैटेगरी की बेस पे सेपरेट करने वाला हूं, ठीक है। वो कैसे करना है, मैं यहां से इसको बंद करता हूं और यहां पे एक नया ऑब्जेक्ट बनाता हूं और उनमें लिखता हूं कि क्लासीफायर कॉलम्स, जैसे उस्मान ने लिखा हुआ है, मैंने पहले भी बताया, ये उनका फंक्शन जो मैं यूज़ करके आपको बता रहा हूँ उसमें थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करके उन्होंने यहाँ पे लिखा है क्लासिफिकेशन, क्लासीफायर कॉलम। मैं इनको सिंपली लिख देता हूँ कैटेगोरिकल कॉलम्स, आप इसे भी लिख सकते हैं। रिग्रेसर कॉलम बोला जाता है न्यूमेरिक कॉलम्स को, तो मैं इनको लिखता हूँ कैट कॉलम्स या कैटेगोरिकल कॉलम्स, और इसको मैं लिख देता हूँ न्यूमेरिक कॉलम्स, न्यूमेरिक कॉलम्स, ठीक है। सो ये सारे न्यूमेरिक कॉलम है, ये वाले हमारे पास जो हैं बुलियन कॉलम्स हैं, और ये वाले हमारे पास कौन से कॉलम है, कैटेगोरिकल कॉलम्स। अब हमने सारे के सारे डेटा को सेपरेट कर लिया। टोटल कॉलम है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ पे दो ग्यारह और ये तीन और दो पाँच, ग्यारह और पाँच सोलह। हमने किया क्या है, basically D F dot info के फंक्शन को लगाने के बाद डेटा टाइप की बेस पे तीनों को सेपरेट कर लिया। इसका एक और तरीका भी है, D F dot is, let me see, अगर find only categorical columns. अगर आप ऐसा करें तो ऐसे भी कर सकते हैं, सिलेक्ट डेटा टाइप इंक्लूड, जिनकी ऑब्जेक्ट है उनको लिस्ट में कन्वर्ट कर दो। तो आपका बेसिकली ऐसे लिखने की बजाय आप ऐसे भी लिख सकते हैं। और अगर मैं इसको कैट कॉलम्स को यहाँ पे शो करूँगा, कैट कॉल्स, तो मेरे पास कुछ इस तरीके से आएंगे। ये मेरे पास कैटेगोरिकल कॉलम है जिसमें सेक्स है, ऑब्वियसली सेक्स भी है, डेटा सेट भी है, दो हमारे पास हो गए, सी पी तीन, एफ बी एस चार, रेस्ट टी सी डी पाँच, एक्स, एक्सैंग छः, स्लोप सात और थाल आठ। यहाँ पे कितने हैं, दो, चार, छः और दो आठ और एक नौ। हमारे पास एक कॉलम नहीं आया यहाँ पे which is called num. Reason क्या है, अगर मैं दोबारा से आपको दिखाऊं हेड की कमांड, तो यहाँ पे अगर आप जाएं तो ये नम जो है हमारे पास ये बेसिकली कैटेगोरिकल कॉलम है, but we consider it as an integer क्योंकि जीरो वन टू की बेस पे है। सो बेसिकली ये भी एक कैटेगोरिकल कॉलम है। So what we can do, हम यहाँ पे इस वजह से ये वाली स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो कैटेगोरिकल कॉलम सेपरेट हो गए। इसी तरीके से हम बुलियन को भी सेपरेट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखूं फाइंड ओनली न्यूमेरिक कॉलम्स भी हम पहले कर लेते हैं। नम कॉलम्स हमारे पास ये आ गए। सो न्यूमेरिक कॉलम्स हैं जी ये हमारे पास दो, दो, चार और एक पाँच, यहाँ पे दो, दो, चार और दो, छः, दो, आठ। अगर आप गौर करें आईडी का कॉलम हमें नहीं चाहिए, ठीक है, और हमारे पास जो एक और कॉलम है नम का विच इज़ कैटेगोरिकल कॉलम, वो भी हमें नहीं चाहिए। So based on that we can do these kind of things, लेकिन it's fine, I mean we, we can say कि ये न्यूमेरिक ही है। क्यों? क्योंकि ये एक्चुअल में हमारे पास नंबर की फॉर्म में आ रहा है। सो, हम इसको कैटेगोरिकल कॉलम में अगर रखना चाहें तो वो भी रख सकते हैं, otherwise we can also select that here, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गई लिस्ट आ गई, ठीक है। अब इसके अलावा अगर मैं बुलियन कॉलम को करूं, for example find only, find only boolean columns, columns, तो मैं यहाँ पे सिंपली बुलियन कॉलम्स को भी फाइंड आउट कर सकता हूँ, जिसकी बेस पे हम देख सकते हैं कि हमारे पास बुलियन कॉलम्स कौन-कौन से हैं। लेट्स सी, तो फिलहाल तो यहाँ पे कोई नहीं आया boolean, but we have F B S, X yang, ये दो हमारे पास कॉलम है which are coming under here. और यहाँ पे एफ बी एस आपने यहाँ पे भी लिखा हुआ है बुलियन के अंदर, और एक्सैंग जो है वो आपने यहाँ पे भी लिखा हुआ है। सो बुलियन अगर हम ना भी दें तो ये कैटेगोरिकल के अंदर भी कंसिडर होते हैं बाय द वे, क्योंकि बाइनरी डेटा होता है। बताने का मकसद ये है कि यहाँ पे बुलियन इस वक्त हमारे पास कैटेगरी कोई नहीं है, but you can actually add और उनको बता सकते हैं। सो आया आप बुलियन, न्यूमेरिक और कैटेगोरिकल सेपरेट करना चाहते हैं या इकट्ठा, इट्स अप टू यू। मैं यहाँ पे एक कोड आपको लिख देता हूँ which will help you a lot, which will help you a lot. यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट कर लेते हैं जनाब कैट कॉलम्स, और प्रिंट नम, नम कॉलम्स भी हम कर लेते हैं, प्रिंट नम कॉलम्स। तो ये हमारे पास कैटेगोरिकल कॉलम्स भी हैं और नम कॉलम्स भी हैं, ठीक है।
बल्कि इसको एफ स्ट्रिंग के अंदर मैं लिखता हूँ ताकि और भी अच्छा हो जाए। F into categorical columns, columns और इसी तरीके से न्यूमेरिक कॉलम्स, ताकि हमारे पास पता चल जाए कि कौन-कौन से हैं। मैं नीचे वालों को यहाँ से बूलियन को इस तरीके से हटा देता हूँ। सो ये एक छोटी सी, अ, जो मुझे लगा कि गलती थी उस फंक्शन के अंदर, बिकॉज एफ बी एस और एक्सैंग यहाँ पे और यहाँ पे बुलियन के अंदर भी डाले हुए हैं, बट ये हमारे पास जनाब कैटेगोरिकल और न्यूमेरिक कॉलम दोनों सेपरेट हो चुके हैं। सो नाउ वी नो कि हमारे पास कैटेगोरिकल कॉलम्स भी हैं और हमारे पास न्यूमेरिकल कॉलम्स भी हैं। तो हम इस चीज़ को भी रिटेन रख रहे हैं जो उस्मान ने बनाई हुई है, बट आई वुड सजेस्ट कि आप इस तरीके से इनको दो ऑब्जेक्ट्स के अंदर ट्रांसफ़र कर लें। हमने वो कर लिया। अब अगला काम क्या है? अगला काम हमारे पास है define the function to impute the missing values. Function यहाँ पे डिफाइंड ऑलरेडी मेरे पास पड़ा हुआ है। I will just copy and paste that here. Let me see, इस, इस पूरे के पूरे फंक्शन को मैं ऐसे उठाता हूँ यहाँ से, and then we will actually go through this function. Define the function which is a big function I would say. Copy की मैंने और यहाँ पे इस फंक्शन को हम लिखते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ इस फंक्शन को, बल्कि इन सभी को मैं पहले कमेंट आउट कर देता हूँ क्योंकि ये मैंने रन नहीं किए। अब यहाँ पे फंक्शन को हम लिखते हैं, फंक्शन मैंने पेस्ट कर दिया। ये फंक्शन किस तरीके से और हमारे पास क्या-क्या चीज़ें बता रहा है वो हम देखते हैं, और हमने कौन-कौन सी चीज़ें इसमें ऐड करनी है एज ए लाइब्रेरी वो भी मैं आपको बताता हूँ कैसे पता चलता है। सबसे पहली चीज़ डिफाइन किया हमने इंप्यूट कैटेगोरिकल मिसिंग डेटा, सही है। यहाँ पे कोई भी कॉलम को पास करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएगा, किसी भी एक कॉलम को पास करेंगे तो वो यहाँ पे आ जाएगा। सो डी एफ नल, आपने सबसे पहले नल वैल्यूज उसकी देखनी है, अगर नॉट नल है तो वो देख लेनी है, ठीक है। एक्स और वाई के अंदर डेटा को आपने मिस, अ, कर लिया सेव, जो आपके बाकी डेटा सेट होंगे वो आपके एक्स के अंदर होंगे बाकी कॉलम, और बाकी जो नहीं है एक्स के अंदर वो वाई के अंदर होगा, यानी कि वो वाला कॉलम जिसे हम प्रेडिक्ट करने वाले हैं। सो यहाँ पे अदर मिसिंग कॉलम्स को हम देख लेंगे अगर हमारे पास हैं, और यहाँ पे लेबल इनकोडर हमने सिंपली लगा लिया। यहाँ पे for columns in X dot columns, X के अंदर जितने भी कॉलम्स हैं अगर वो कैटेगोरिकल हैं तो सभी के सभी इनकोड हो जाएंगे। यहाँ पे इनकोड होने के बाद हम हमारे पास अगर कोई बुलियन कॉलम है तो उन्होंने label encode dot fit transform उसे कर लिया। अगर आपके पास कोई बुलियन कॉलम्स हैं तो यहाँ पे इन्होंने फंक्शन के अंदर बूल कॉल्स लिखे हुए हैं, तो इस वजह से मैंने उसको अभी तक रिमूव नहीं किया because I want to actually change that thing, लेकिन वी विल सी that कि किस तरीके से करना है। यहाँ पे इटरेटिव इंप्यूटर है हमारे पास which we didn't import in the beginning. Now we will import iterative imputer from sklearn, sklearn dot imputer, impute, simple imputer नहीं करना, हमने करना है इटरेटिव इंप्यूटर, इटरेटिव इंप्यूटर। एक तो ये चीज़ कर ली। सेकंड हमने from sklearn, sklearn dot model selection, train test split भी नहीं था हमारे पास, ये भी हमने यहाँ पे ले आए। क्यों हो रहा है ये सब कुछ? Because we have to actually pass these values, otherwise ये आपके पास एरर देंगी। मैंने उसे रन किया, आप चेक कीजिएगा हमारे पास यहाँ पे इटरेटिव इंप्यूटर के नीचे से भी लाइन।